नमस्कार, मैं निशांत सौरभ आप सभी को lets QualifyNow में स्वागत करता हूं। बेटा इस सेशन में मैं Current Affairs को डिस्कर, डिस्कस कर रहा हूं। Current Affairs के साथ साथ मैं स्टैटिक पार्ट्स को भी कवर करवाते चलूँगा। और बच्चे यहाँ पे जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें। इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। देखिए Current Affairs की इस क्लास में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ थर्टीन अक्टूबर 2021 के डेट का Current Affairs. तो सभी बच्चे हमारे साथ जुड़ें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, फर्स्ट नंबर ये कह रहा है कि द वर्ल्ड डे अगेंस्ट, है ना, the world day against the death penalty और is observed every year on which day. मतलब मृत्यु दंड के खिलाफ विश्व दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है। ध्यान दें क्या कर रहा है कि मृत्यु दंड के खिलाफ विश्व दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है, तो इसका आंसर है टेंथ अक्टूबर, दस अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है, है ना, दस अक्टूबर को मनाया जाता है बेटा क्या, डेथ पेनल्टी, है ना। और इसमें जो डेथ पेनल्टी होता है इसके अगेंस्ट जो डे सेलिब्रेट किया जाता है, means world day against the death penalty, ठीक है, किस दिन, टेंथ अक्टूबर, दस अक्टूबर को। और जब दस अक्टूबर की बात हुई है तो बेटा बाकी ऑप्शंस को भी देख लेते हैं, और बाकी ऑप्शंस की बात करते हैं तो टेंथ अक्टूबर तक जितने भी डे सेलिब्रेट किए जाते हैं उनके बारे में भी देख लेते हैं। तो मेरे बच्चे लाडलों, यहाँ पे इन चीज़ों को आप लोग गौर करेंगे कि वर्ल्ड वेजिटेरियन डे, है ना, विश्व शाकाहारी दिवस एक अक्टूबर को मनाया जाता है। इंटरनेशनल कॉफ़ी डे, अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस भी एक अक्टूबर को मनाया जाता है। International day of older person, वृद्ध व्यक्ति का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये भी एक अक्टूबर को मनाया जाता है, है ना। दो अक्टूबर की बात करते हैं तो international day of non violence, ये birth anniversary of Mahatma Gandhi के, मीन्स महात्मा गांधी जो हमारे भारत देश के जो राष्ट्रपिता हैं, है ना, इनके जन्म दिवस के शुभ अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। और इसकी घोषणा 2017 में यूनाइटेड नेशन में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा घोषणा की गई थी कि भारत के जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हैं उनके जन्म दिवस के शुभ अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाए, और इसी दिन गांधी जयंती और इसी दिन लाल बहादुर शास्त्री जयंती भी सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो सभी पॉइंट्स यहाँ पे बेटा दिए गए हैं जो मैंने यहाँ पे बताए हैं आपको, है ना। तो आप लोग जब भी बैठे क्लास में तो आप लोग कॉपी पेन साथ में लेकर बैठा करें।
अब फोर्थ अक्टूबर की बात करते हैं तो वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे, विश्व पशु कल्याण दिवस मनाया जाता है बेटा, और वर्ल्ड हैबिटेट डे भी मनाया जाता है first Monday of first Monday of October every year. प्रत्येक साल दस सॉरी प्रत्येक साल अक्टूबर महीने के पहले सोमवार को, जो पहला सोमवार होता है, ध्यान दे मैं क्या कर रहा हूँ, प्रत्येक वर्ष के, है ना, प्रत्येक वर्ष के जो अक्टूबर महीने होते हैं इसके पहले सोमवार को वर्ल्ड हैबिटेट डे मीन्स विश्व पर्यावास दिवस मनाया जाता है। तो इस बार जो फर्स्ट मंडे पड़ा था अक्टूबर का, वो पड़ गया था बेटा फोर्थ अक्टूबर को, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे दिया गया है कि World Habitat Day is marked on first Monday first Monday of October each year. विश्व पर्यावास दिवस प्रत्येक वर्ष अक्टूबर के महीने में के जो अक्टूबर के मंथ्स होते हैं उसके पहले सोमवार को मनाया जाता है, है ना। और इस बार फर्स्ट मंडे ऑफ अक्टूबर पड़ गया था फोर्थ अक्टूबर को। इसकी थीम क्या थी बेटा? Acceleration urban action for a carbon free, एक कार्बन मुक्त दुनिया के लिए त्वरित शहरी कार्रवाई, ठीक है। अब बच्चे यहाँ पे नेक्स्ट ध्यान दें कि वर्ल्ड टीचर्स डे मनाया जाता है, विश्व शिक्षक दिवस फिफ्थ अक्टूबर को। ये तो हो गए वर्ल्ड टीचर्स डे। अब बेटा पूछ देगा नेशनल टीचर्स डे तो फिफ्थ सितंबर को मनाया जाता है नेशनल टीचर्स डे, है ना, शिक्षक दिवस। और फिफ्थ अक्टूबर को ही मनाया जाता है मेरे बच्चे गंगा रिवर डॉल्फिन डे भी सेलिब्रेट किए जाते हैं, ठीक है। क्या मनाया जाता है बेटा? ये मनाया जाता है, सॉरी सॉरी सॉरी, ये मनाया जाता है Ganga river dolphin day, Ganga नदी डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है। चलिए अब इसी तरह से नेक्स्ट देखें तो क्या कह रहा है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अच्छा रिपीटेशन हो गया, कोई नहीं बेटा, ये तो मैं प्रीवियस स्लाइड में देखिए रिपीट हो गया, कोई नहीं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सेवेंथ अक्टूबर की बात करूँ तो मेरे बच्चे यहाँ पे देखिए सेवेंथ अक्टूबर को अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो देखिए वर्ल्ड कॉटन डे, विश्व कपास दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? World cotton day. अगर एट अक्टूबर की मैं बात करूँ तो इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है एट अक्टूबर को। और eight October nineteen twenty sorry eight October twenty twenty one means आठ अक्टूबर 2021 को eighty ninth foundation day celebrated, नवासीवां स्थापना दिवस मनाया गया था एयरफोर्स का, इंडियन एयरफोर्स का। और विवेक राम चौधरी इसके न्यू चीफ बने हैं, air new chief of air staff, है ना, किसमें, of the Indian air force में। तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट की बात करता हूं तो देखिए एट अक्टूबर 2021, ये तो मैंने बता दिया, नवासीवां स्थापना दिवस मनाया गया। और फर्स्ट एयरफोर्स चीफ कौन थे? एयर मार्शल सुब्रतो मुखर्जी। बार बार ये चीज़ें डेली डेली रिपीटेशन हो रही है बेटा।
है ना, इसलिए आप लोगों को याद हो जाना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए जो भारतीय एयरफोर्स है इसकी स्थापना 8 अक्टूबर 1932, 8 अक्टूबर 1932 को ब्रिटिश साम्राज्य के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और मान्यता भी दी गई थी, ठीक है। और लाडलो नाइन्थ अक्टूबर की बात करते हैं तो वर्ल्ड पोस्टल डे मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड पोस्टल डे क्यों मनाया जाता है? क्योंकि Indian post sorry union postal day की स्थापना की गई थी, इस्टेब्लिश हुआ था। Union postal universal postal union was established on ninth October, hence world postal day is celebrated on ninth October. ठीक है बेटा, मैंने क्या बोला कि जो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन है इसकी स्थापना हुई थी 9 अक्टूबर को और इसीलिए 9 अक्टूबर को विश्व, है ना, जो पोस्ट डे है, वर्ल्ड पोस्ट डे है, ये सेलिब्रेट किए जाते हैं, है ना, विश्व डाक दिवस। अब यहाँ पे नेक्स्ट देखें, जब नाइन्थ अक्टूबर को वर्ल्ड पोस्ट डे मनाया जाने लगा तो भारत भी इन्हीं चीज़ों का ध्यान रखते हुए टेंथ अक्टूबर को नेशनल पोस्ट डे सेलिब्रेट करने लगा, है ना, राष्ट्रीय डाक दिवस। अब 10 अक्टूबर को ही मेरे बच्चे यहाँ पे ध्यान दे, टेंथ अक्टूबर को ही world mental sorry world mental health day celebrate किया जाता है। क्या किया जाता है? World mental health day celebrate किया जाता है। और जो इस बार सेलिब्रेट किया गया था, है ना, 2021 में टेंथ अक्टूबर को वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे, तो इसकी थीम क्या थी बेटा? इसकी थीम थी mental health is an unequal world, है ना, मतलब विश्व मानसिक दिवस की जो थीम थी ये था कि मानसिक स्वास्थ्य एक असमान दुनिया में है, है ना, ये इसकी थीम थी। तो ध्यान रखेंगे टेंथ अक्टूबर को क्या क्या मनाया जाता है। एक तो हो गया बेटा नेशनल पोस्टल डे हो गया, ठीक है, और टेंथ अक्टूबर की ही बात करते हैं तो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे, है ना, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे और नेशनल पोस्टल डे सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए अब देखिए यहाँ पे इलेवेंथ अक्टूबर की बात करते हैं तो मेरे बच्चे यहाँ पे international day of girl child, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। और भारत में अगर बात करते हैं बालिका दिवस तो गर्ल चाइल्ड डे, सॉरी यहाँ पे गर्ल चाइल्ड डे, है ना, गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है बेटा, इसको सुधार लेंगे, है ना, गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है? ट्वेंटी फोर्थ जनवरी, चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। चलिए अब देखिए सेकंड नंबर क्या कर रहा है, twenty eighth edition of the Uber Cup has been started at which country. ये क्वेश्चंस देखिए ये कहाँ हुआ था, तो आरुष डेनमार्क में हुआ था बेटा। देख ध्यान दे इन चीज़ों को, option number A Aarhus Denmark, Aarhus Denmark में ये जो आ, उबेर कप है ये सेलिब्रेट किया गया था। और उबेर कप के बारे में बता दो, जो उबेर कप है बेटा इसके लिख लेंगे आप लोग, है ना, जो उबेर कप है ये किससे रिलेटेड है, तो बेटा ये रिलेटेड है, ये रिलेटेड है बेटा बैडमिंटन से, बैडमिंटन खेल से ये संबंधित है क्या? उबेर कप, ठीक है। एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कप से, कप और खेल से। चलिए नेक्स्ट नंबर देखिए, देखिए यहाँ पे मैंने जिक्र भी कर दिया कि 28 edition of the Uber Cup has been started at Aarhus in Denmark, और जो Uber Cup is related to badminton, ठीक है बेटा, उबेर कप है वो बैडमिंटन से संबंधित कप है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्या कर रहा है कि रियाद सऊदी अरेबिया। अब देखिए यहाँ पे बात की गई है जो बाकी यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए जो बाकी तीन ऑप्शंस रिमेनिंग है, जो तीन ऑप्शन यहाँ पे बच गए हैं, यहाँ पे कौन-कौन से खेल को सेलिब्रेट किए जाएंगे मेरे बच्चे। तो रियाद सऊदी अरेबिया की बात करते हैं, रियाद है सऊदी अरेबिया में पड़ता है। यहाँ पे दो हज़ार चौंतीस, 2034 में जो एशियन गेम्स होंगे, ट्वेंटी सेकेंड एशियन गेम, वो रियाद सऊदी अरेबिया में खेला जाएगा। ध्यान दे मैं क्या बोल रहा हूँ, जो रियाद है सऊदी अरेबिया का, वहाँ पे 2034 में एशियन गेम्स खेले जाएंगे बेटा, और इसका 22वां संस्करण होगा, ठीक है। हांगझू चाइना की बात करते हैं तो ये यहाँ पे बाईस, दो हज़ार बाईस में एशियन गेम्स खेले जाएंगे, ये होगा ट्वेंटी नाइन्थ, उन्नीसवीं एशियन गेम होगा, ठीक है। और दोहा कतर, ठीक है बेटा, दोहा कतर में 2030 में एशियन गेम खेला जाएगा, ये होगा मेरे बच्चे ट्वेंटी फर्स्ट, है ना, कौन सा होगा, ट्वेंटी फर्स्ट होगा। तो इन चीज़ों को आप लोग नोट करते चलेंगे, ठीक है। तो ये कंट्री थे और ये खेले जाने वाले खेल थे कि कौन-कौन से खेल किस ईयर खेले जाएंगे और इसका कितना संस्करण होगा, कौन सा एडिशन होगा, उसके बारे में यहाँ पे मैंने जिक्र कर दिया, ठीक है बेटा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। थर्ड नंबर क्या कह रहा है कि who has been appointed as the chief, यहाँ पे सी एच आई ई एफ होगा बेटा, chief justice of Rajasthan high court recently, मतलब कि जो राजस्थान उच्च न्यायालय है इनके मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बच्चे अकील कुरैशी, कुरैशी को नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया? अकील कुरैशी को, जो राजस्थान उच्च न्यायालय है इसके मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं फोर्थ नंबर क्या कर रहा है, recently which states clove has got GI tag. अभी हाल ही में लौंग को जीआई टैग किस राज्य को मिला है? तो त, वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु को लौंग पे जीआई टैग मिला है मेरे बच्चे, है ना। तो जीआई टैग के बारे में मैंने पहले भी बता दिए थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब जीआई टैग की बात हुई है तो थोड़ा सा मैं बता दूं कि देखिए एक्चुअली जीआई टैग क्या होता है। अगर हम जीआई टैग की बात करते हैं ना तो बेटा ये एक तरह से आपका आ, क्या बोल सकते हैं उसे, आ, जिसे कॉपीराइट होना, क्या होना बेटा, कॉपीराइट, एक तरह से कॉपीराइट होना, है ना। जीआई टैग एक तरह से क्या है, कॉपीराइट है। ये ज्योग्राफिकल इंडेक्स होता है बेटा, ये किसी भी प्लेस, किसी भी खास स्थान, किसी की खास जलवायु को ध्यान में रखते हुए वहाँ पे जीआई टैग दिए जाते हैं, है ना। और कुछ जीआई टैग क्या होते हैं, जैसे देखिए यहाँ पे हाल ही में कुछ जीआई टैग मिले हैं। अब देखिए कॉपीराइट यहाँ पे क्या होता है ना कि जैसे अगर हम बात करते हैं कि बहुत सारे चीज़ें हैं जो अलग अलग स्टेट्स में फेमस है। अब जैसे बात करते हैं कि वेस्ट बंगाल की बात करते हैं बेटा, वेस्ट बंगाल की बात करते हैं तो वहाँ पे राइस है, तो इस राइस को यहाँ पे जीआई टैग मिला है, है ना, मतलब वेस्ट बंगाल का जीआई टैग जो राइस है। तो इसी तरह से मतलब कि ये जो अगर इसी राइस का, है ना, अगर तो उत्तर प्रदेश की बात करते हैं यूपी में, तो यूपी में राइस का जीआई टैग नहीं है, है ना। मतलब कि यहाँ पे सॉरी सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे, मतलब ये कह रहा है कि एक तरह से जो वेस्ट बंगाल की जो राइस है उससे क्या मिल गया, एक तरह से कॉपीराइट मिल गया, मीन्स जीआई टैग मिल गया। और ये जीआई टैग मीन्स होता है, इसका मतलब होता है ज्योग्राफिकल, ज्योग्राफिकल इंडेक्स होता है बेटा, ठीक है। ये किसी भी खास जगह को, वहाँ के जलवायु को, इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए, है ना, या तो देखिए हाथ से बनाए हुए चीज़ों को दिए जाते हैं, या वहाँ पे जो प्राकृतिक चीज़ें हैं, क्रॉप्स हो गए, फ्रूट्स हो गए, है ना, उनसे रिलेटेड दिए जाते हैं। तो जीआई टैग में उन चीज़ों को शामिल किया जाता है, ठीक है। अब देखिए कि हाल ही में कौन-कौन सी चीज़ों को जीआई टैग में शामिल किया गया है, तो बच्चे यहाँ पे ध्यान दें, सोजत मेहंदी को शामिल किया गया है जीआई टैग में, बालगा चिनौर राइस को शामिल किया गया, नागा कुकुम्बर को शामिल किया गया है, है ना, जो नागा ककड़ी होता है बेटा, जुडिमा राइस, जुडिमा राइस वाइन को, हथेली chilli and Tamenglong orange means हाथी मिर्च और तमेंगलोंग संतरा को शामिल किया गया, व्हाइट ओनियन और बड़ा कोलम राइस, है ना, सफ़ेद प्याज और बड़ा कोलम को शामिल किया गया। ये है बेटा महाराष्ट्र का, ये जो लास्ट वाला है ना, ये महाराष्ट्र में इसे मिला है, है ना, जीआई टैग मिला है। और यहाँ पे देखिए तमिलनाडु के बारे में जब बात की गई है, देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तमिलनाडु के बारे में बात की गई, इसका आंसर तमिलनाडु था। तो जब तमिलनाडु स्टेट की बात की जाएगी तो वहाँ पे देख लेते हैं कि वहाँ पे कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं। तो देखिए बेटा यहाँ पे अगर तमिलनाडु के नेशनल पार्क की बात करते हैं तो गिंडी नेशनल पार्क, पहले भी इन चीज़ों को मैंने करवा दिया था, जो रेगुलर होंगे उनको पता होगा, राष्ट्रीय जो गिंडी राष्ट्रीय उद्यान है, है ना, मुदुमलाई नेशनल पार्क है बेटा, मुदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान है, ये भी तमिलनाडु में पड़ता है।
है ना। अन्नामलाई नेशनल पार्क या अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान, Gulf of Mannar marine national park means Mannar की खाड़ी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान, और मुकुर्ती नेशनल पार्क मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान, Palani hills wild life sanctuary and national park means Palani hills वन्यजीव अभयारण्य और राष्ट्रीय उद्यान, ये भी तमिलनाडु में पड़ता है। तो मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, ध्यान दे। Guindy national park means Guindy राष्ट्रीय उद्यान फर्स्ट नंबर। सेकेंड है मुदुमलाई नेशनल पार्क, मुदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान सेकेंड। अन्नामलाई नेशनल पार्क, अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है बेटा। और थर्ड नंबर पे गल्फ ऑफ मन्नार, है ना, Gulf of Mannar marine national park means Mannar की खाड़ी, आ, मन्नार की खाड़ी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान। और फिफ्थ की बात करता हूँ तो यह है मुकुर्ती नेशनल पार्क, मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान। और बेटा सिक्स की बात करता हूँ पनानी हिल्स, है ना, wild life sanctuary and national park, Palani hills one जीव अभयारण्य और राष्ट्रीय उद्यान। ये कुछ सिक्स नेशनल पार्क्स थे जो कि तमिलनाडु में प्रेजेंट है, है ना। तो ये क्वेश्चंस नेशनल पार्क से रिलेटेड एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इन चीज़ों पर थोड़ा सा गौर करेंगे, है ना बेटा। देखिए अब यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं, तो वन मिनट वन मिनट क्या हो गया, ओह सॉरी मुझे लगा गायब हो गया, नहीं। अब तमिलनाडु की देखिए बात करते हैं, अगर कैपिटल की बात करूं तो बेटा वो कैपिटल है चेन्नई। तमिलनाडु की जो राजधानी है वो है चेन्नई, और चेन्नई है वो तमिलनाडु की सबसे बड़ा सिटी है। तमिलनाडु का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? चेन्नई है। और मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन, स्टालिन, और वहाँ के गवर्नर हैं आर एन रवि। तो ध्यान रखेंगे इन चीज़ों को। बाई कमर्शियल लेजिस्लेचर बेटा, लेजिस्लेटिव असेंबली में 215 मेंबर्स है ना। एक मिनट देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा, बस थोड़ा सा मैं इसे छोटा कर दूं ताकि आप लोगों को विजिबल हो जाए, है ना। देखिए ठीक है, अब हाँ अब आ जाइए यहाँ पे। देखिए अब वहाँ पे बाई कमर्शियल लेजिस्लेचर है, मीन्स लेजिस्लेटिव असेंबली में 215 मेंबर्स एंड लेजिस्लेटिव काउंसिल में 56 मेंबर्स। ये थे वहाँ के तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है वहाँ का, तमिलनाडु का कैपिटल कहाँ है, है ना, गवर्नर कौन है, लेजिस्लेटिव असेंबली, लेजिस्लेटिव काउंसिल, इन सभी चीज़ों के बारे में मैंने बता दिया। अब बच्चे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो देखते हैं तमिलनाडु कहाँ पे प्रेजेंट है, तो, तो मैं यहाँ पे हाइड हो रहा हूँ ताकि आप लोगों को मैप क्लियर दिखाई दे दे, ठीक है। अब देखिए, अब मैप देखिए आप लोग यहाँ पे, थोड़ा सा मैप को मैं बड़ा कर दूँ, है विजिबल? कट रहा है क्या? एक मिनट, ठीक है, अब शायद विजिबल होगा आप लोगों को। हाँ अब विजिबल है, है ना। साइड में थोड़ा सा कट रहा है बेटा, तो उधर से हमें लेना देना नहीं है। चलिए, लेकिन थोड़ा सा मैं छोटा कर दूं, ठीक है अब, ठीक है जी, ठीक है। अब, अब देखिए यहाँ पे, चलिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो देखिए ये वाला जो पार्ट है, ये वाला है ना, ये देखिए यहाँ पे जो ये पार्ट है बेटा, यही तो है तमिलनाडु, है ना, यही तो तमिलनाडु है, ये वाला पार्ट है ना, तमिलनाडु हो गया बेटा, ध्यान रखेंगे यही तो है तमिलनाडु। और इसी तमिलनाडु का जो राजधानी है वो कहाँ पे है बेटा, इसकी अगर मैं कैपिटल की बात करता हूँ तो यहाँ पे इसकी कैपिटल चेन्नई है, है ना। चलिए, तो ये थे तमिलनाडु को। देखिए क्या है कि मैप के जरिए आप लोग वहाँ पढ़ना स्टार्ट करें तो इन चीज़ों को क्या होगा कि ध्यान बैठ जाएगा कि कौन सा स्टेट कहाँ पे है, है ना, और कैपिटल्स के बारे में। चलिए अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है। देखिए फिफ्थ नंबर क्या कह रहा है, अगर मैं फिफ्थ नंबर की बात करूं तो देखिए क्या कह रहा है कि who has recently won the best screenplay award for the Disciple at fifteenth Asian Film Award. मतलब हाल ही में पंद्रहवें, देखिए बेटा क्या कह रहा है, हाल ही में पंद्रहवें एशियाई फिल्म पुरस्कार में द डिसिप्लिन के लिए सर्वश्रेष्ठ पटकथा का पुरस्कार किसने जीता है, तो इसका उत्तर है चैतन्य, है ना, त्यामने। त्यामने होता है बेटा इसका मतलब ये त्यामने, ठीक है, ये आधा तो है, तो यही है चैतन्य त्यामने। ये जो पंद्रहवें एशियाई, एशियाई फिल्म पुरस्कार में द डिसिप्लिन के सर्वश्रेष्ठ पटकथा के पुरस्कार जीते हैं इन्होंने। तो ये थे Current Affairs के साथ मैंने कुछ स्टैटिक पार्ट्स को भी करवा दिए हैं। तो बेटा जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स भी करें बेटा कैसा लग रहा है आप लोगों को सेशन, है ना। और इसी के साथ आप लोगों से फिर मिलना होगा नेक्स्ट सेशन में, है ना। फिर कुछ Current Affairs और कुछ स्टैटिक पार्ट्स के साथ आप लोगों से मिलते हैं। तब तक हमें इजाज़त दें। जय हिंद।